Hello dosto, इस video में हम बात करेंगे कि हमें घर के अंदर हमें flushdoor लगाने चाहिए या panel door लगाने चाहिए। पहले के ज़माने में तो panel door ही चलते आए हैं, लेकिन अभी flushdoor भी चलने लगे हैं काफ़ी सालों से। तो हम इस video में यही जानेंगे कि इन दोनों में क्या deference होता है और आपके घर के लिए इन दोनों में कौन सा बेस्ट हो सकता है, प्राइस के हिसाब से भी और लाइफ के हिसाब से भी और स्ट्रेंथ के हिसाब से भी। तो video को पूरा देखिए ताकि आपको भी समझ आ सके, एक एक पॉइंट देखिए तो आपको, ताकि आपको भी एक क्लियरिटी मिल जाए आपके घर के दरवाजे लगाने में कि आपको flushdoor आपके लिए बेस्ट रहेंगे या panel door best रहेंगे। तो चलिए video करते हैं स्टार्ट। तो नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेश कुमार इंटीरियर कॉन्ट्रैक्टर और आप देख रहे हैं nestdecorinteriors. तो चलिए video करते हैं स्टार्ट। पहले बात करता हूं मैं flushdoor की। देखिए, flushdoor एक सिंगल सॉलिड वुड से तैयार किया जाता है और panel door में पैनल बनाए जाते हैं, दो चार छः, वो डिज़ाइन के हिसाब से, डिज़ाइन पे डिपेंड करता है कि आप उसमें कैसा डिज़ाइन डिज़ाइन डलवाते हो, कितने पैनल डलवाते हो। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर दो की, कॉन्सेप्ट की। देखिए, flush door flat on both side, flush door जो होता है वो दोनों साइड से फ्लैट होते हैं और इनके दोनों साइड का सरफेस है वो स्मूथ होता है। और flushdoor टिम्बर फ्रेम और वुडन स्ट्रिप से तैयार होते हैं और इसमें पार्टिकल बोर्ड का यूज़ किया जाता है। और इसको दोनों साइड से प्लाईवुड, वीनियर, लेमिनेट और एमडीएफ से इसको कवर किया जाता है और इस पर आप पेंट भी करा सकते हो। और panel door natural wood से तैयार होता है। तो video आगे स्टार्ट करूँ उससे पहले कहूँगा कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर ले, क्योंकि इस चैनल पे मैं इंटीरियर से रिलेटेड video डालता रहता हूँ। और चैनल को सब्सक्राइब करके आप भी हमारी यूट्यूब फैमिली का हिस्सेदार बन जाइए ताकि आपको भी मैं एक अच्छी अच्छी रोज़ नई नई video दे सकूँ। बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री, अपेयरेंस की। देखिए, flushdoor में डिज़ाइन लिमिटेड आते हैं, इसका <clears throat> दोनों साइड का सरफेस प्लेन होने की वजह से, और panel door में आप कोई भी डिज़ाइन बनवा सकते हैं। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर फोर की, कंस्ट्रक्शन और मैन्युफैक्चरिंग की। देखिए, flushdoor का कंस्ट्रक्शन आप घर पे इजीली कर सकते हैं क्योंकि flushdoor आपको वन पीस में मिलता है बोर्ड इसका, इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो फैक्ट्री में हो जाती है और ये वन पीस में आपको दिया जाता है। तो इसके ऊपर इजीली कारपेंटर एमडीएफ, वीनियर या लेमिनेट लगा सकता है। एंड panel door का कंस्ट्रक्शन काफ़ी डिफ़िकल्ट और कॉम्प्लिकेटेड होता है और इसमें आपको हाई स्किल्ड बंदों की भी ज़रूरत पड़ती है और panel door में इससे flushdoor के कंपैरिजन में टाइम भी ज़्यादा लगता है। करते हैं point number five, fire resistance की। देखिए, panel door flush door fire resistance है और panel door आग जल्दी पकड़ लेता है कंपेयर टू flushdoor. अब बात करते हैं point number six, sound insulation की। flushdoor का साउंड इंसुलेटर बहुत ही अच्छा है और panel door का साउंड इंसुलेटर अच्छा नहीं है कंपेयर टू flushdoor. अब बात करते हैं पॉइंट नंबर सेवन की, हार्डवेयर होल्डिंग स्ट्रेंथ की। तो flushdoor की हार्डवेयर होल्डिंग स्ट्रेंथ इतनी अच्छी नहीं होती क्योंकि इसको डिफरेंट डिफरेंट लेयर से बनाया जाता है और इसमें आर्टिफिशियल वुड का यूज़ किया जाता है, इसलिए इसमें अगर आप कील या पेच जो भी लगाते हो तो इसमें अच्छे से होल्ड नहीं हो पाता है। और panel door में panel door की हार्डवेयर होल्डिंग स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी है कंपेयर टू flush door, क्योंकि इसमें नेचुरल वुड का यूज़ होता है और इसमें एक सॉलिड वुड का यूज़ होता है। पॉइंट नंबर आठ स्ट्रेंथ की। तो flush door की स्ट्रेंथ अच्छी नहीं होती क्योंकि इसमें आर्टिफिशियल वुड का यूज़ होता है और panel door की स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी होती है, काफ़ी हाई होती है कंपेयर टू flush door, क्योंकि इसमें नेचुरल वुड का यूज़ किया जाता है। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर नाइन की, स्टेन रेजिस्टेंस की। Flush door का स्टेन रेजिस्टेंस बहुत ही हाई होता है इसकी दोनों साइड से सरफेस प्लेन होने की वजह से, और panel door का स्टेन रेजिस्टेंस बहुत ही लो होता है क्योंकि इसमें हम पैनल में जो डिज़ाइन होती है उसमें ग्रुप बन जाता है और ग्रुप में डस्ट जो होती है वो काफ़ी पकड़ कर लेती है, उसमें फंस जाती है, तो उसमें सफाई करने में भी कुछ प्रॉब्लम आती है। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर दस की, टर्माइट रेजिडेंस की। तो flush door का टर्माइट रेजिडेंस हाई होता है और panel door का टर्माइट रेजिस्टेंस लो होता है, क्योंकि panel door में एक नेचुरल वुड का यूज़ किया जाता है तो इसमें दीमक लगने का बहुत ही ज़्यादा खतरा रहता है। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर इलेवन की, मेंटेनेंस की। तो मेंटेनेंस flush door का लो होता है और panel door का हाई होता है, क्योंकि panel door में रिक्वायरमेंट रहती है कुछ टाइम बाद पेंट पॉलिश रिपेयरिंग कराने की, और flush door में पेंट वगैरह पेंट पॉलिश की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। पॉइंट नंबर बारह कि हमें ये कहाँ कहाँ यूज़ करने चाहिए। तो flush door का इनसाइड और आउटसाइड दोनों साइड ही इसका यूज़ होता है, और इसका जो ज़्यादातर यूज़ होता है वो कमर्शियल रेजिडेंस में होता है, कॉमन बिल्डिंग में होता है, और जैसे जहाँ रेंटल पे देनी होती है प्रॉपर्टी वहाँ जो flush door का यूज़ ज़्यादा होता है, क्योंकि एक तो इसमें खर्चा भी कम आता है और इसका काम है वो जल्दी हो जाता है। panel door का यूज़ आप इंटीरियर और एक्सटीरियर में भी कर सकते हैं, लेकिन एक्सटीरियर में करने के लिए आपको इसमें थोड़ी सी ज़्यादा सेफ्टी की ज़रूरत पड़ती है और इसका ज़्यादातर लग्जरी घरों में यूज़ होता है। करते हैं पॉइंट नंबर थर्टीन थिकनेस की। तो थिकनेस आपको twenty five M M, thirty M M, thirty five M M दोनों डोर में ही मिल जाती है, तो जैसे आपको चाहिए। तो बात करते हैं पॉइंट नंबर फोर्टीन लाइफ की। तो लाइफ flush door की कम होती है और panel door की ज़्यादा होती है कंपेयर टू flush door, क्योंकि panel door एक नेचुरल वुड है और अगर ये दीमक के संपर्क में नहीं आता है तो आप इसको काफ़ी सालों तक चला सकते हो, तीस चालीस पचास साठ सालों तक आराम से इसको चला सकते हो। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर पंद्रह की, लास्ट एंड फाइनल कॉस्ट की। तो कॉस्ट की बात करूं तो मैं flush door कम एक्सपेंसिव है कंपेयर टू panel door, क्योंकि इसमें एक तो सिंपल डिज़ाइन आते हैं और इसमें आर्टिफिशियल का वुड का यूज़ होता है, और panel door काफ़ी महंगे हैं कंपेयर टू flush door, क्योंकि इसमें एक तो नेचुरल वुड का, का यूज़ होता है और दूसरा इसमें जो डिज़ाइन होते हैं, पैनल बनते हैं डिज़ाइन के, वो काफ़ी डिफ़िकल्ट बनते हैं और इसमें टाइम भी ज़्यादा लगता है और इसमें मेहनत भी ज़्यादा लगती है और इसमें हाई स्किल्ड बंदों की ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने जो भी पॉइंट थे वो क्लियर कर दिए कि इनमें क्या क्या deference होता है। तो अगर आपका बजट काफ़ी अच्छा है तो आप panel door की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि इसमें कॉस्ट ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा आती है, क्योंकि एक, एक तो ये नेचुरल वुड होता है और इसको पहले लकड़ी को कटाया जाता है, फिर इसको वो फैक्ट्री में भेजा जाता है इसकी मैन्युफैक्चरिंग होने के लिए। और जो इसमें पैनल में डिज़ाइन कटिंग होती है वो भी काफ़ी महंगी होती है और फिर उसके बाद इस पर जो पॉलिश होती है वो भी काफ़ी महंगी होती है। अगर आप flush door की तरफ जाते हैं तो जिसे जितनी खर्चा इसकी जो panel door की पॉलिश में आता है उतने खर्चे में आपका एक flush door तैयार हो जाता है। तो flush door की भी लाइफ काफ़ी अच्छी है, काफ़ी सुंदर लगते हैं और काफ़ी ज़्यादा चलते हैं flush door. तो आप flush door की तरफ जा सकते हैं। अगर आपका बजट अच्छा खासा है तो आप panel door की तरफ जा सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, क्योंकि ऐसी वीडियो इंटीरियर से रिलेटेड मैं इस चैनल पर डालता रहता हूं ताकि आपको मेरी वीडियो हेल्प कर सके। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट।